जोहार दोस्तों सागत आपको हमारे यूटूब चैनल के आरिज्याम में दोस्तों जारखन उत्पान सिपाही से सम्मंदित इस वीडियो में आपको एक इंपोर्टन जानकारी देने वाला हूँ इस वार जो आपका दोड होने जा रहा है वो आपका RFID के माज्यम से दोड होग सुरू करते हैं और इससे पहले कि चैनल के नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिज्ये साइड में बेल आइकॉन की घंटिया उसको भी दबा लिज्ये ताकि दोस्तों आपके आपके एक जाम से सम्मंदित जितने वी महत्यपूर्ण जानकारिया है सभी की हरपल के जान करके अभी यत्रियों का वास्तविक दोड कराना मतलब यह तो आपका कंफर्म है कि इस बार जो आपका दोड होगा वह RFID के माज़्यम से होगी ठीक है तो चलिए आप समझते हैं कि आपका RFID क्या होता है और के से उसमें दोड को कंड़क्ट किया जाता है चलिए देखते है तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि RFID के माज़्यम से जब भी दोड कंड़क्ट किया जाता है तो RFID के माज़्यम से दो परकार से दोड कंड़क्ट किया जाता है तो पहले परकार में होता है कि आपका जो सेंसर है वो जमीन में लगा जाता है जैसे कि आप लोग वीडि केसे कंड़क्ट किया जाता है उसके बाद बताऊंगा कि आपका जो सेंसर है जब उपर लगाया जाता है तब आपका जो दोड़ है वो केसे कंड़क्ट होती है ठीक है तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहां पर जो सेंसर लगा दिया गया है यह आपका जो चमला में आपका समय को देखा जाता है आपका मिनट सेकेंड उसके बाद मिली सेकेंड ये आपका इसलिए लिया जाता है क्यूंकि जब भी स्टुडेंट की संख्या बहुत जादे हो जाती है तो उस समय आपका ये तीनों भागों में आपका समय को देखा जाता है मतलब आपका मिन कर देख रहे हैं इसमें आपका sensor लगा दिया गया है इसमें आप लोग जो है अपना पेर को रखकर आपना जो है दोड़ना शुरू करेंगे और पेर में आपका जो चीफ है वो लगा दिया जाएगा RFID चीफ ठीक है उसको लगा दिया जाएगा और आप दोड़ना शुरू कर तो यहाँ पर आपको सावधानी ये रखनी है कि बहुत सारे student पूरा-पूरी 60 मिनट में दोड रहे हैं तो पूरा-पूरी 60 मिनट में दोडना आपको नहीं है आपको थोड़ा सा कम समय लेना जैसे कि 57 मिनट, 58 मिनट में आपको दोड को complete करना क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आ आपने millisecond होता है उसमें आपने 0.1 millisecond ले लिया फिर भी आपको यहाँ पर निकाल दिया जाएगा क्योंकि student की संख्या बहुत जाद है इसलिए दोस्तों आपको जो दोड की तयारी करनी है वो दोड आपको जो है जब भी आप लोग ground में दोड रहे है या फिर आप लोग road म है तो उसमें तोड़ा कम समय लगा कर आपको दोड़ना है ताकि 57 मिनट 55 मिनट में आप लोग दोड जो है वो complete कर तके ताकि उस समय आपको कोई परिशानी ना हो तो यहाँ पर आपका जो चीप लगता वो आपका पेर में लगाया जाता है ठीक है पेर में लगा दिया जात इसमें आपका automatically सब कुछ note कर लिया जाएगा मतलब इसमें किसी भी परकारते कोई भी धांदली नहीं होती है अब बात करते हैं कि आपका जब भी sensor को ऊपर लगाया जाता तब दोड़ आपका केसे होता उसको समझ दें तो दोफतो आप बात करते हैं कि दूसरे परकारते जो RF दोढना सुरू करेंगे तो इसमें जो आपका चीप लगता है वो pita के पीछे लगा दिया जाता है व अपके हसाब से लगा देंगे जिसमें आपको कोई भी आस विधा प्रिए यहां पर चीप लगा धिया जाएगा और इसमें भी जैसे यप लोग यहां से पार करेंगे यहां पर बॉर्डर से जैसे आप लोग Só पर लिया कि कि अधा मैंドン नोट कर लिया जाएगा और जैसे आप लोग दोड़ना शुरू करेंगे उस समय नोट किया जाएगा और अंत में जब आपने समाप्त करेंगे उस समय दोड़ने के बाद आपका देखा जाएगा कि कितने मिनर कितने सेकेंड और कितने मिली सेकेंड में आपने दोड़ जो है वो complete किया है, वहाँ भी यदि आपने एक millisecond भी यदि आप लग जादा लिये हैं, तो वहाँ पर आपको reject कर देगा, क्योंकि दोस्तों student की संख्या बहुत जादे है, इसलिए इस वार इस नियम को लागो किया गया, ठीक है? तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको सभी जान करिया आपको मिलते रहे.